नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Bihar DLRS Result 2023 को लेकर। मेरे भाई इसका जो रिजल्ट है काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय बन चुका है। बहुत से कैंडिडेट्स इसके रिजल्ट का बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं Bihar DLRS का जो रिजल्ट है दोस्तों कब तक जारी किया जा सकता है, और साथ ही साथ आपको बताएंगे मेरे भाई कि इसका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है, ठीक है, कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ जा सकता है, तो सारे मुद्दे पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आपको भी पता है मेरे भाई कि इसमें जो है तीन प्रकार की पोस्ट, पोस्ट जो है आपकी निकाली गई है। अगर बात करें पहले नंबर की तो एक था, एक है भैया आपका क्लर्क का पोस्ट, दूसरे की बात करें तो है कानून, कानून गो का, और तीसरे की बात करें तो ए एस ओ यानी कि असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर, ठीक है। इस प्रकार की तीन पोस्ट आपकी निकाली गई है। तो तीनों का कट ऑफ देखने वाले हैं कि कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ रह सकता है। तो अंत तक बने रहिएगा मेरे भाई। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो किए हुए वीडियो को पूरा देखिएगा। अब देखिए एक पोस्ट के जरिए आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। अब ये पोस्ट कहाँ पे मिलेगा इसको बताएंगे वीडियो के अंत में, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। अब देखिए ये पोस्ट पर हम विजिट कर चुके हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बस इतने नंबर पर होगा सिलेक्शन, ठीक है। कितने मार्क्स आपके होने चाहिए मेरे भाई कि आपका कट ऑफ में हो जाए, तो आइए इसके बारे में आपको बता देते हैं। अब देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से आपको यहाँ पे बताया गया है। अगर बात करें इसके परीक्षा के आयोजन की भैया, तो चार अगस्त, चार अगस्त से सत्रह अगस्त 2023 के बीच आपका जो एग्ज़ाम है इसको कंडक्ट कराया गया है। अगर बात किया जाए कुल पदों की संख्या की कि सर कितने पदों पर ये जो भर्ती है इसको निकाला गया था, तो one zero one zero one इतने पदों पर आपका जो भर्ती है इसको निकाला गया था। लाखों की संख्या में अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन किया और परीक्षा को भी दिया। अब सबकी निगाहें इसके रिजल्ट और कट ऑफ पर टिकी हुई है। अब आइए समझते हैं इसका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पे जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं स्पेशल सर्वे क्लर्क, ठीक है, क्लर्क की पोस्ट, क्लर्क के कट ऑफ की बात कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेढ़ सौ प्रश्न पूछे गए थे, प्रत्येक प्रश्न आपका था चार मार्क्स का, पंद्रह चौका साठ यानी कि छः सौ नंबर का पूर्णांक बन रहा है, ठीक है। अब छः सौ में से कितने मार्क्स आपके होने चाहिए कि क्लर्क में आपका हो जाए, तो इसकी जो जानकारियाँ है आपको यहाँ पे दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर बात करें हम यूआर कैटेगरी की, तो यूआर कैटेगरी में आपका जो कट ऑफ है चार सौ पंद्रह से चार सौ तीस के बीच देखने को मिल सकता है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो चार सौ बारह से चार सौ सत्ताईस के बीच, और अगर बात करें बीसी की कि बीसी कैटेगरी में कितना रह सकता है, तो बीसी का कट ऑफ देख सकते हैं चार सौ ग्यारह से चार सौ तेईस। ईबीसी की बात करें तो चार सौ दस से चार सौ इक्कीस, ठीक है। एससी कैटेगरी की अगर बात करें कि सर एससी कैटेगरी में कितना रह सकता है, तो भैया रह सकता है चार सौ दो से चार सौ आठ। एसटी कैटेगरी की बात करें तो चार सौ से चार सौ छः, ठीक है। तो ये कुछ निम्न प्रकार से आपका जो क्लर्क का कट ऑफ है दोस्तों देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं अमीन के कट ऑफ की, स्पेशल सर्वे अमीन।
सौ प्रश्न पूछे गए थे, प्रत्येक प्रश्न चार मार्क्स का चार सौ नंबर का पूर्णांक इसमें रखा गया है, ठीक है। अब आइए इसके कट ऑफ पर चर्चा कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यूआर कैटेगरी की अगर बात करें दो सौ बयालीस से दो सौ छाछठ अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो दो सौ तीस से दो सौ सैंतालीस, और अगर बात करें बीसी की तो बीसी में देख सकते हैं दो सौ बीस से दो सौ पैंतालीस, ईबीसी की बात करें दो सौ अट्ठारह से दो सौ तिरालीस, एससी की बात करें दो सौ दस से दो सौ उनतीस, ठीक है, और एसटी कैटेगरी में देख सकते हैं दो सौ से दो सौ बीस, ठीक है। ठीक, कुछ निम्न प्रकार से आपका जो कट ऑफ रह सकता है आमीन में। अब बात कर लेते हैं कानून गो की, ठीक है। सौ प्रश्न पूछे गए थे, प्रत्येक प्रश्न चार मार्क्स का, चार सौ नंबर का पूर्णांक इसमें रखा गया है। इसके कट ऑफ की बात करें तो देख सकते हैं आप यहाँ पे यूआर कैटेगरी की बात करें दो सौ सत्तर से दो सौ नब्बे, और ईडब्ल्यूएस का देख सकते हैं दो सौ साठ से दो सौ सत्तर, ठीक है। और बीसी का कट ऑफ देख सकते हैं दो सौ पचपन से दो सौ अड़सठ, एबीसी की बात करें दो सौ बावन से दो सौ पैंसठ, एससी की बात करें दो सौ तीस से दो सौ पैंतीस, एसटी की बात करें दो सौ बीस से दो सौ तीस। अब बात कर लेते हैं इसके, अब बात कर लेते हैं लास्ट वाले पोस्ट की, एएसओ यानी कि असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर की। इसमें जो कट ऑफ किस तरीके से देखने को मिल सकता है आप यहाँ पे देख सकते हैं। यूआर कैटेगरी की अगर बात करें दो सौ अड़सठ से दो सौ नब्बे तक आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। एबीसी की अगर सॉरी ईडब्ल्यूएस की बात करें तो रह सकता है दो सौ बासठ से दो सौ बयासी, बीसी की अगर बात करें दो सौ पचास से दो सौ सत्तर, ठीक है। और ईबीसी की अगर बात करें तो दो सौ चौवालीस से दो सौ छप्पन, एससी कैटेगरी में रह सकता है दो सौ तीस से दो सौ पैंतीस, एसटी कैटेगरी की अगर बात करें दो सौ पंद्रह से दो सौ सत्ताईस तक आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है, ठीक। अगर नॉर्मलाइजेशन के बारे में आपको समझना है मेरे भाई कि नॉर्मलाइजेशन इसमें किस तरीके से हो सकता है डीएलआरएस में, तो आपका जो नॉर्मलाइजेशन है ये तो ज़रूर होगा मेरे भाई। अब ये किस तरीके से हो सकता है इसके बारे में आपको यहाँ पे नीचे जानकारियाँ मिल जाएंगी। तो कुछ इस तरीके का अपडेट है मेरे भाई। अब देखिए बात कर लेते हैं कि ये पोस्ट जो है कहाँ पे मिल सकता है सर, किस जगह पर ये पोस्ट हमको देखने को मिल सकता है। तो आप अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कीजिएगा और आप यहाँ वहाँ पे सिंपली सर्च कीजिएगा स्पाई सोल्यूशन, ठीक है। स्पाई सोल्यूशन जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपको दिख रहा है पहले वेबसाइट को ओपन करना है। जब आप उसे ओपन करेंगे दोस्तों तो आपको ये पोस्ट जो है देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जहां पर आप विजिट करके सारी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है। अब बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट को लेकर कि सर इसका जो रिजल्ट है कब तक देखने को मिल सकता है। मेरे भाई इसका जो रिजल्ट है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, एक दो दिनों के अंदर। जी हाँ दोस्तों, एक दो दिनों के अंदर जो आपका रिजल्ट है इसके आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। आज तो आपका हो गया संडे, ठीक है, आज तो वैसे भी कोई संभावना है नहीं। मंडे को जो पूरी के पूरी है संभावना है वो जताई जा रही है कि आपका जो रिजल्ट है डीएलआरएस का मंडे को देखने को मिल सकता है, ठीक है, ऐसा उम्मीद जताया जा रहा है मेरे भाई। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो आगे पता चलेगा ही।
वीडियो को लाइक नहीं किए मेरे भाई तो लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके कितने स्कोर बन रहे हैं आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और जैसे ही रिजल्ट के बारे में कोई भी अपडेट आता है तो आपको इन्फॉर्म करेंगे, तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।